एक रात एक छोटे गांव में अचानक एक अजीब सी गतिविधि शुरू हो गई। लोगों को अनजान शब्दों की गूंज सुनाई दी जो उन्हें चुनौतीपूर्ण और डरावनी लगने लगी। घर के अंदर भी अद्भुत और भयंकर घटनाएं होने लगी। लोगों के सपनों में भी डरावनी चीखें सुनाई देने लगी। गांव वालों ने समझा कि कुछ अद्भुत हो रहा है और उन्हें डर लगने लगा। कुछ लोगों ने कहा कि गांव में भूत हो सकता है, जबकि कुछ ने यह माना कि यह किसी अद्भुत शक्ति का काम है। रात के अंधेरे में लोग अपने घरों में बंद होकर डर से डर के मारे रह गए। एक रात एक युवक ने गांव के पुराने मकबरे में जाने का निर्णय किया। उसने सोचा कि शायद वहां कुछ रहस्यमय हो। जब वह मकबरे के पास पहुंचा तो उसने एक अंधेरे तहखाने को खोला। वहां उसने एक विचित्र चेहरे वाले पुराने बाबा को देखा। बाबा ने उसे एक भयंकर चेहरे से देखा और उसे बुलाया। युवक की धड़कनें तेज हो गईं, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। वह बाबा के पास गया और पूछा, कौन हो तुम? बाबा ने भयानक आवाज में कहा, मैं यहां उस अनजान शक्ति का प्रतिनिधित्व करता हूं जो तुम्हें डराने के लिए आई है। उसके बाद युवक का सपना सच हो गया और वह एक अजीब, रोमांचक और डरावनी यात्रा पर चला गया। गांव वालों ने कभी उसे वापस नहीं देखा। उसके जाने के बाद गांव में फिर से शांति का माहौल बन गया, लेकिन वह अनजान शक्ति कभी भी भयानक संदेश देने के लिए तैयार रहती है।